नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vikas Raje shorthand YouTube channel पर। इस डिक्टेशन की गति 80 शब्द वर्ड प्रति मिनट की रहेगी। और दोस्तों, अगर आपको हमारे हाई कोर्ट के पेड ग्रुप से जुड़ना है तो आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। चलिए डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। Ready, start. न्यायपालिका जो हमारे लोकतंत्र के तीन प्रमुख स्तंभों में से एक है अर्धविराम सरकार इसकी भी लगातार अनदेखी कर रही है। विराम निचली अदालतों से लेकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक में न्यायाधीशों के सैकड़ों पद खाली हैं अर्धविराम लेकिन सरकार को यह जरूरी नहीं लगता कि वह प्राथमिकता के साथ इन पदों को भरे। विराम डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के आंकड़ों को ही यदि माने अर्धविराम तो एक अक्टूबर अर्धविराम 2016 तक देश भर के सभी 24 हाई कोर्ट में जजों के चार सौ चौंसठ पद खाली हैं। विराम वहीं सर्वोच्च न्यायालय में आठ न्यायाधीश के पद भरे जाना बाकी हैं। विराम पूर्व मुख्य न्यायाधीश टी एस ठाकुर के अलावा मौजूदा मुख्य न्यायाधीश जे एस खेहर इस मामले में सरकार को कई बार हिदायत दे चुके हैं अर्धविराम पर सरकार ने इस दिशा में अभी तलक कोई पहलकदमी नहीं की है। विराम जबकि बड़े पैमाने पर न्यायाधीशों की नियुक्ति से ही मौजूदा न्याय व्यवस्था में गति लाई जा सकती है। विराम देश में कानून व्यवस्था बेहतर हो अर्धविराम लोगों के मानवाधिकार सुरक्षित हों और उन्हें सही समय पर न्याय मिले अर्धविराम यह मोदी सरकार की प्राथमिकता में शामिल नहीं है। विराम अपने बीते ढाई के कार्यकाल में उसने हर संवैधानिक संस्था को नख डैश दंतहीन बनाकर रखा है। विराम वह तो सर्वोच्च न्यायालय अकेला है अर्धविराम जो सरकार पर नकेल कसे हुए है। विराम वरना वह और भी ज़्यादा निरंकुश हो जाती। विराम एक मामले में कार्यवाही पूरी नहीं हो पाती अल्पविराम कि सर्वोच्च न्यायालय दूसरे मामले में सरकार को उसके कर्तव्य की याद दिला देता है। विराम पैराग्राफ चेंज। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग मामले की सुनवाई के कुछ दिन बाद ही देश भर में पुलिसकर्मियों के खाली पड़े पदों की नियुक्तियों से संबंधित एक मामले में सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को याद दिलाया कि कानून व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए पुलिस के सभी पदों पर नियुक्तियाँ ज़रूरी हैं। विराम। कानून व्यवस्था पर काम का दबाव बहुत ज़्यादा है और उसके अनुपात में पुलिसकर्मी बहुत कम हैं। विराम। इस मामले में अदालत ने केंद्र सरकार और राज्य सरकारों से जवाब तलब करते हुए कहा है कि अभी राज्यों के राज्य सचिव तीन हफ्ते के अंदर हलफनामा दाखिल कर अदालत को यह बतलाएं कि उनके राज्यों में पुलिसकर्मियों के कितने पद खाली हैं और इन्हें भरने के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है प्रश्नवाचक। राज्य सरकारों की लापरवाही से अदालत इस कदर खफा थी कि उसने यह चेतावनी भी दे डाली कि जो राज्य निश्चित समय सीमा में हलफनामा दाखिल नहीं करेंगे अल्पविराम वह उनके गृह सचिव को अदालत में जवाब देने के लिए तलब करेगी। विराम। अदालत का यह गुस्सा वाजिब भी है। विराम। साल 2015 के सरकारी आंकड़े ही यह बतलाते हैं कि देश में चार लाख तैंतीस हज़ार पुलिसकर्मियों की कमी है। विराम। जाहिर है कि जब जनसंख्या के अनुपात में पुलिसकर्मियों की नियुक्ति ही नहीं है अल्पविराम तो लोगों को सुरक्षित माहौल कैसे मिल पाएगा प्रश्नवाचक। अपराधियों में कानून का डर कैसे पैदा होगा प्रश्नवाचक।
मोदी सरकार की नज़रों में यदि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अर्धविराम भारतीय पुलिस बल जैसे संस्थानों और न्यायपालिका का कोई सम्मान होता और वह देश के हर नागरिक को इंसाफ और उनके अधिकार देना चाहती तो अर्धविराम वह इन संस्थानों की इस तरह से अनदेखी नहीं करती। विराम इन संस्थानों के खाली पद तुरंत भरे जाते। विराम स्टॉप।